नमस्कार, सिटी पोस्ट में आपका स्वागत है। मैं स्नेहा भारती आपके साथ। तेईस मार्च सरकार के लिए काफ़ी कठिन दिन होगा। जी हां, नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने सारी तैयारी कर ली है सरकार को घेरने का। आपको बता दें कि नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने ऐलान कर दिया है कि तेईस मार्च को विधानसभा का घेराव किया जाएगा विपक्ष की तरफ से। जी हां, ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। दरअसल तेईस मार्च को विधानसभा के घेराव का ऐलान किया गया है। राज्य में बेरोजगारी समेत अन्य मुद्दों पर सरकार के खिलाफ आवाज बुलंद करने के लिए तेजस्वी ने विधानसभा घेराव का फैसला लिया है। इस संबंध में उन्होंने कहा है कि तेईस मार्च को युवाओं के साथ मिलकर हम पटना में विधानसभा का घेराव करेंगे। आइए जात पात, धर्म और पार्टी से ऊपर उठकर हम बेरोजगारी के खिलाफ आवाज बुलंद करें। तो तेजस्वी ने ये बड़ा ऐलान किया है। पार्टी की तरफ से भी ट्वीट किया गया है। आरजेडी का ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है, वहां से एक ट्वीट किया गया है। उसमें लिखा गया है कि योग्यता से नीचे और अपेक्षा से कम आय पर काम करने को विवश होना भी एक बेरोजगारी है। इस लिहाज से बिहार के नब्बे प्रतिशत युवा बेरोजगार है। अब सभी बेरोजगार उनके हक की आवाज़ उठा रहे नेता प्रतिपक्ष के हाथ को मजबूत करें और तेईस मार्च को विधानसभा का घेराव कर विरोध प्रदर्शन करें। तो पार्टी की तरफ से भी ये ऐलान कर दिया गया है। तेजस्वी ने तो ऐलान किया ही है, पार्टी भी लगातार ट्वीट पर ट्वीट कर रही है और बिहार के युवाओं को जागृत करने की कोशिश की जा रही है आरजेडी की तरफ से। आपको बता दें कि आज ये ट्वीट किया गया है, कल भी ट्वीट कर लोगों को जागृत करने की कोशिश की गई है। सरकार के खिलाफ आवाज़ उठाने के लिए प्रेरित किया गया है आरजेडी की तरफ से। कल जो ट्वीट किया गया उसको पढ़ के बताते हैं। दरअसल कल ट्वीट किया गया कि सो रही है सरकार, संवेदनहीन है नीतीश कुमार, अब और नहीं सह सकता बिहार अनदेखी का अत्याचार। युवाओं, बेरोजगारों, संविदा कर्मियों, नियोजित शिक्षकों व बहाली की मांग कर रहे अभ्यर्थियों, तेईस मार्च के विधानसभा घेराव का हिस्सा बन दम्भी सरकार को युवाओं की ताकत का एहसास कराएं। तो तेईस मार्च की पूरी तैयारी चल रही है विपक्ष की तरफ से। लगातार सोशल मीडिया पर भी अब लोगों को जागृत करने की कोशिश की जा रही है। तेईस मार्च का दिन काफ़ी कठिन होगा सरकार के लिए, या यूं कहें कि राजनीति में काफ़ी कुछ तेईस मार्च को देखने को मिलेगा। एक तरफ तो biharvidhansabha का सत्र चलता रहेगा और दूसरी तरफ तेजस्वी यादव की तरफ से यानी कि विपक्ष की तरफ से विधानसभा का घेराव किया जाएगा।
देखना काफ़ी दिलचस्प होगा कि आखिरकार तेजस्वी यादव ने जो मोर्चा खोला है सरकार के खिलाफ, सरकार की घेराबंदी की जा रही है, ये कितना कामयाब होता है। अगर आपको ये खबर अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो कीजिएगा। धन्यवाद।